Hi guys, जैसा कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में जिक्र किया था GPT और MBR के बारे में, तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे GPT MBR क्या होता है, इसमें इन दोनों में क्या अंतर है और हमारे लिए क्या ठीक है। सबसे पहले हम बात करें क्या होता है, तो ये वो फंक्शन है जो हमारे Computer के अंदर हार्ड डिस्क होती है उसके अंदर में पार्टीशन करने के काम आता है और उसके अंदर जो डाटा होता है उसको रीड करने के काम आता है। अब बात करें इन दोनों में क्या अंतर है, तो दोस्तों तो MBR का फुल फॉर्म जो नेम है वो है मास्टर बूट रिकॉर्ड। GPT का नाम है गाइड पार्टीशन टेबल। MBR 1983 में बना था, GPT 1990 में बना था, इसके सात साल बाद। तो GPT है जो इसका अपग्रेड वर्जन है। MBR में कुछ कमी थी, उसको दूर करने के लिए GPT बनाया गया था। तो मैं अभी आपको MBR की कुछ कमियां गिनाता हूं। कमी नंबर वन, MBR बहुत स्लो है, GPT बहुत फास्ट है। क्योंकि GPT अपग्रेड वर्जन है इसलिए फास्ट है। MBR में आप चार पार्टीशन स्टाइल कर सकते हैं, जबकि GPT में आपको 128 पार्टीशन करने की फैसिलिटी मिलती है। MBR की स्टोरेज डिवाइस की लिमिट 2 TB तक होती है। मान लो आपके पास में 2 TB से कोई बड़ा स्टोरेज डिवाइस है तो आप इसमें वो लगाएंगे तो सपोर्टेबल नहीं होगा, जबकि GPT में आप 10 ZB तक स्टोरेज डिवाइस लगा सकते हैं। 10 ZB को आप अगर TB में कन्वर्ट करेंगे तो ये 1000 करोड़ के जितना होगा। ये अपने आप में बहुत बड़ा नंबर है। तो दोस्तों इतना वीडियो देखने के बाद में आप समझ गए होंगे कि आपके लिए कौन सा बढ़िया है और कौन सा खराब। MBR पुराना ओल्ड हो चुका है तो GPT उसका अपग्रेड वर्जन है, तो हमें GPT ही यूज करना चाहिए। पहले क्या होता था कि अगर आपको MBR का विंडोज इंस्टॉल करना है अपने Computer में तो MBR की पेन ड्राइव बनानी पड़ती थी, और GPT का करना है तो GPT की बनानी पड़ती थी। मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपको ऐसी बूटेबल पेन ड्राइव बनाना सिखाया है जिसमें MBR और GPT दोनों सपोर्टेबल होंगे और उसमें विंडोज 7, 8, 10, 11 कितनी भी विंडो एक साथ पेस्ट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो मैं उसका लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। दोस्तों मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो कमेंट करें, मुझे आपके कमेंट पढ़ना बहुत अच्छा लगता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.